हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं बैगन का बहुत ही टेस्टी सब्जी और बिल्कुल अलग तरीके से ये सब्जी बनने वाली है। तो इस सब्जी के साथ हम लिए हुए हैं दो टमाटर, दो से तीन आलू, दो प्याज, लहसुन, मिर्च, इतना ही सामग्री इसमें चाहिए। उसके बाद सब्जी को हमने अच्छे से धो लिया है और कटिंग कर लेते हैं। तो सारी सब्जियाँ को जो है हमने कटिंग कर कर रेडी कर लिया है। बैगन के डंठल को भी हमने अच्छे से कटिंग किए हैं और मिर्च लहसुन को कूट लेना है, प्याज को बारीक में कटिंग कर लेना है। फिर आपको लेना है कढ़ाई। कढ़ाई गर्म होने के बाद सरसों का ऑयल इसमें डाल देना है। एक चम्मच डालना है जीरा, एक चुटकी डालना है राई। उसके बाद कटी हुई मिर्च लहसुन ऐड करना है। मिर्च आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं। दो बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करना है, मीडियम साइज की प्याज है। और प्याज के साथ ही आलू डालकर अच्छे से इसे भूनना है। पहले प्याज को नहीं भूनना है, प्याज और आलू जो है एक ही साथ में भूनना है। देखिए इसका कलर जो है कितना अच्छा से चेंज हो गया है। आलू प्याज जो है अच्छे से हमने भून लिया हुआ है। उसके बाद इसमें आपको ऐड कर देना है कटे हुए बैगन और बैगन डालने के बाद जो है इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। स्वाद अनुसार लेना है नमक, हल्दी पाउडर लेना है, थोड़ा सा गरम मसाले और थोड़ा सा ये धनिया पाउडर का मसाला डालकर अच्छे से इसे मिक्स कर लेना है। आधी आधी चम्मच हमने डाला हुआ है सारे मसाले, इसमें ज़्यादा मसाला ऐड नहीं करते हैं। उसके बाद इसमें बारीक कटा हुआ दो टमाटर ऐड करेंगे और टमाटर डालने के बाद जो है इसे अच्छे से फिर से मिक्स कर लेना है। फिर छोटी कटोरी से आपको ऐड कर देना है पानी और पानी डालने के बाद इसको ढक देना है ताकि इसका मसाला जो है उड़े ना। और ढककर इसे मीडियम फ्लेम पे पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है, एकदम कम आंच पे, ताकि जो है सब्जियां अच्छे से पक जाए। तो यहाँ पे पाँच से छः मिनट हो गए हैं और हमारी जो सब्जियां है बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। हमने सब्जियां को जो है बीच बीच में चलाया भी था, तो आप बीच बीच में चलाइएगा भी। तो ये देखिए आलू को हम मसल कर दिखा दे रहे हैं कितने अच्छे से पक गए हैं। तो अगर आप मेरे वीडियो पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। हर रोज़ मेरे चैनल से आपको नए नए वीडियो मिलते रहेंगे। Thanks.